नमस्कार, Sewa Research Foundation में आप लोगों का स्वागत है। आज हम कोशिश करेंगे कि होम्योपैथी की बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन, जिसमें आप हर प्रैक्टिशनर आप यूज करते हैं और देते हैं, जैसे आप यूट्रिन का, यूरिन का या फिर सॉरी आप यूट्रिन डिसऑर्डर का हो या फिर यूट्रस का प्रॉब्लम हो या फिर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हो, इस मेडिसिन को आप लोग सब यूज करते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर कीजिए। कोशिश हम करेंगे कि जो अच्छी हमारी जो एक्सपीरियंस है, अपनी प्रैक्टिस है जो होम्योपैथी से रिलेटेड, आज हम उसी को इस मेडिसिन से रिलेटेड उसको शेयर कर रहे हैं हम। तो हम बात कर रहे हैं मेडिसिन Caulophyllum के बारे में, और Caulophyllum का जहाँ तक सबका एक एक माइंड है कि Caulophyllum जो यू, जो यूट्रस का डिसऑर्डर है उसकी सबसे बड़ी दवा है। उसके अलावा भी इनका जो है ना सिम्टम उनका यूट्रस का इसलिए मिलता है क्योंकि वहाँ का जो पेन होता है ना वो Wandering pain होता है। आप मेट्रिया मेडिका देखिएगा तो इनके पेन के बारे में जिक्र ये करता है कि Wandering pain. अब wandering pain in the sense अगर आपको एक फिंगर में हुआ तो फिर दूसरे, दूसरे से तीसरे, तीसरे से चौथे, मतलब पेन एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करते रहता है। आज यहाँ है तो कल वहाँ, कल यहाँ है तो परसों वहाँ। तो इस तरह की जो पेन का जो सिम्टम बनता है, ठीक है, तो उसके लिए ये जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी या फिर ड्यूरिंग आपको मेंसेस, ये सटीक उसका होता है। इसी यही वजह है कि ये मेडिसिन आपको ड्यूरिंग प्रेगनेंसी और इसमें बहुत अच्छी मेडिसिन के तौर पे काम करती है। दूसरा इस मेडिसिन का सिम्टम ये होता है कि इनके जो माइंड के लोग होते हैं ना, वो इमोशनल होते हैं, वो सेंसिटिव होते हैं, आयरेट भी होते हैं और एंग्जाइटी भी होती है। ये और स्ट्रेस इसमें सबसे ख़ास होती है। अगर आप महिलाओं में देखें तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हो या फिर मेंसेस के दौरान हो तो उनमें स्ट्रेस रहती है। अगर मान लिए पिछले मेंसेस में उनको पेन हुआ तो अब वो दिन अगर आने वाला होता है तो उसको स्ट्रेस होने लगता है। स्ट्रेस मतलब उसको डर होने लगता है कि कहीं इस बार भी हो, तो फिर ये स्ट्रेस चलते चलते उसको एक पेन का शकल दे देता है। तो आप अगर इस मेडिसिन को यूज करते हैं तो उसका वो पेन नहीं होगा, और जो प्रेगनेंसी के दौरान जो स्ट्रेस बना रहता था, जो एंग्जाइटी होता था, जो डर होता था उनको, ये चीज़ भी इस मेडिसिन के माइंड के लोगों में पाया जाता है। तो अब अगर उसके अलावा भी अगर हम इसको देखें तो अगर कहीं पर किडनी स्टोन में अगर आपका यूनी ब्लैडर के आसपास किडनी स्टोन आके रुका है, अगर किडनी से निकला वो स्टोन आके रुका, अगर उसमें भी पेन उसी तरह हो जैसे बच्चे जनने में पेन होता है तो आप Caulophyllum का बड़ी पोटेंसी सिंगल डोज यूज कर सकते हैं। सिंगल डोज दीजिएगा, वो पेन आपका चला जाएगा, पंद्रह से बीस मिनट लगेगा हाईएस्ट। अगर सटीक आपका पोटेंसी बैठ गया, हम टेन M में यूज करते हैं, आपके पास का एक्सपीरियंस अगर है तो आप उसी इसमें यूज करें। अब इसमें एक चीज़ और देखा ये जाता है इस पेशेंट में Caulophyllum के, कि इनके जो होते हैं ना, तो एक आम चीज़ ये होता है कि इनको हेबिचुएट होता है। किसका, तो इनको मिसकैरेज का हो या फिर एबॉर्शन का हो, इसका इनमें हेबिचुएट सबसे ज़्यादा पाई जाती है। अब इसी हेबिचुएट के कारण इसके जो यूट्रीन में डिसऑर्डर होते हैं, तो अगर आप उसका यूरिन का तो नहीं, उसका अगर आप ब्लड का अगर टॉर्च करवाते हैं तो उसमें आप देखिएगा कि उसमें आपको रूबेला मिल सकता है, उसके बाद हर्पिस मिल सकता है, और उसके बाद मतलब इस तरह के बहुत सारे बैक्टीरिया हैं, रूबेला, हर्पिस, इंटरप्टोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस, साइटोमेगाले, ये ये मेडिसिन है। जब ये आपको बैक्टीरिया जब मिलेंगे और इसी के कारण अगर उनके मिसकैरेज होते हैं, ठीक है, तो Caulophyllum शुरू से अगर चलाया जाए तो बहुत अच्छी मेडिसिन हो सकती है। मगर हम इसके साथ एक और मेडिसिन भी देते हैं, अगर ये टेस्ट आपके पास आ गया हो तो हम सिफलिनम का यूज करते हैं और हम मैट का यूज करते हैं, लेकिन ये Caulophyllum बेस्ट मेडिसिन मानी जाती है। दूसरा, अब तीसरा इसमें अगर हम देखें तो अगर यही चीज़ किसी पेशेंट में अगर मान लिए उनको किसी भी कारणवश, चाहे वो यूरिक एसिड के हो या फिर उसको रोमाटिज्म के कारण हो या फिर कोई भी इन्फेक्शन के कारण हो, अगर उनका पेन फिंगर्स में है, फिर कल वो फिंगर में, फिर इस फिंगर में, मतलब उसके पेन अगर finger finger to finger change हो रहा है, ठीक है, चाहे वो किसी भी कारण से हो, उनका कारण यूरिक एसिड भी हो सकता है, इन्फेक्शन भी हो सकता है, रोमाटिज्म या फिर उनका आर ए फैक्टर की वजह से भी हो सकता है। अगर उनके किसी कारण अगर वो पेन अगर सफ़र कर रहा है, आज इस उंगली में है, कल यह जॉइंट में है, कल यहाँ पर है, तो आप इस मेडिसिन को यूज कर सकते हैं। अगर महिलाओं में है, छोटे पोटेंसी में दीजिएगा तो काम कर जाएगा, ठीक है, क्योंकि ऐसे पेशेंट में आप देखिएगा पेन के पेशेंट में हो, इनमें एक चीज़ आम होती है कि इनमें भी स्ट्रेस होता है, इनमें भी सैनिटी होती है, इनमें भी जो है इमोशन होते हैं। ऐसे केसेस में आप Caulophyllum यूज करें। वंडरिंग पेन की सबसे बड़ी दवाई है ये, चाहे वो किसी भी परिस्थिति में हो, उसको आपको नहीं देखना है, ठीक है। आप फिर इसका और एक आप चीज़ यूज में कर सकते हैं इसको कि कभी-कभी अल्ट्रासाउंड और प्रेगनेंसी के दौरान अल्ट्रासाउंड करते हैं तो उसमें देखा यह जाता है कि बच्चा इनका जो है ब्रीच कंडीशन में है, अब ब्रीच कंडीशन क्या होता है कि आम भाषा में अगर उसको कहें तो बच्चा उल्टा है। तो ऐसे केसेस में अगर Caulophyllum दें, एक दो हफ्ता तक अगर Caulophyllum छोटी पोटेंसी में दें, ठीक है, तो फिर आप कीजिएगा अल्ट्रासाउंड तो बच्चा नॉर्मल होगा। मगर अगर लास्ट में है तो फिर टाइम लगता है उसके लिए, कम से कम एक हफ्ता उसके लिए टाइम लगता है। अब लास्ट स्टेज में आके है तो फिर पॉसिबल नहीं है, वो तो फिर जो देते हैं वही बता पाएंगे। अब इनकी और एक सिम्टम देखें कि इनकी जो ख़ास सिम्टम ये देखी कि अगर आपके पेशेंट में अगर आप स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, है ना, और या फिर एरेट है या इमोशन है, इनके साथ अगर उनके पेन वंडरिंग है, मतलब पेन कभी यहाँ कभी वहाँ कभी यहाँ, तो आप इस मेडिसिन को सिलेक्शन कर सकते हैं। उसके लिए आपको और कुछ भी उसका कॉन्स्टिट्यूशन नहीं देखना पड़ेगा, क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन नहीं बल्कि ये किसी में भी काम कर जाएगा विदाउट कॉन्स्टिट्यूशन ये मेडिसिन। अब इनके साथ एक चीज़ का ख्याल रखा जाता है कि आप कोफिया नामी जो मेडिसिन है वो नहीं दे सकते। कोफिया या फिर कॉफ़ी वगैरह पीते हैं तो उनको आप अवॉइड करें, क्योंकि उसको वो एंटीडोट कर देता है। तो आप इसको कोफिया के साथ ना दें, कोफिया इनको एंटीडोट कर देता है। अब इनका कंपैरिजन अगर करें तो आप सीमिसीफुगा से कर सकते हैं, आप सीपिया से कर सकते हैं, आप जलसीमियम से कर सकते हैं। दूसरा अगर इसमें आप अगर इसमें देखें तो आप इसको कभी-कभी शबीना से भी कर सकते हैं, ठीक है। और ये पेन की सबसे बड़ी दवा है, आप इसको यूज करें और आपको अच्छा बेनिफिट दिखेगा इसमें। अगर स्मॉल joint pain में दें तो थोड़ा सा ऊंची ताकत वन M में दें, ठीक है, तो इसमें आपको अच्छा रिजल्ट दिखेगा आपको। तो ये था Caulophyllum. थैंक यू, धन्यवाद।